नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, आपका स्वागत है हिंदी की पाठशाला में। हम रीना चौरसिया आपके सामने पुनः उपस्थित हुए हैं हिंदी के पाठ कलम आज unki jai bol। हाँ, किताब कोई नहीं खोलेगा अभी जब तक हम आपसे नहीं कहेंगे। अभी हम आपसे कुछ बातें करेंगे। तो हम कहाँ पे थे? हाँ, हम ये कह रहे थे हमारे पाठ का नाम क्या था? कलम aaj unki jai bol। पाठ का नाम सुन के कुछ आपको सोचना नहीं पड़ रहा है कि आखिर यह पाठ हिंदी साहित्य की किस विधा पर आधारित है? क्या ये एक कहानी है या एक कविता है? क्या यह एक वीर गाथा है या किसी की आत्मकथा है? ये सब हम आपको बताएँगे, लेकिन आपको उसके लिए हमारे साथ चलना पड़ेगा। हमारे साथ कदम से कदम मिलाकर चलना पड़ेगा। हाँ, घबराइए बिल्कुल भी नहीं, कोई कठिन विषय नहीं है, ना ही कठिन ये पाठ है। लेकिन कुछ कौतूहल भी तो होना चाहिए ना कि आगे आपकी मैडम, आपकी मैम आपको क्या बताना चाहती हैं, है ना बच्चों? तो उसके लिए एक कार्य करते हैं, हम आपको एक संकेत दे देते हैं। आपका जो पाठ है कलम aaj unki jai bol, यह देशभक्ति पर आधारित है। तो इसी देशभक्ति की भावना को अपने मन में जगाते हुए आप हमारे साथ अगले चरण पर चलिए। चलिए देखते हैं हमारे अगले चरण में आपको क्या मिलता है। आपके सामने ये स्वाधीनता संघर्ष के कुछ प्रेरक नारे हैं। जैसा कि हमने आपसे कहा था कि हमारा पाठ देशभक्ति पर आधारित है, उन्हीं देशभक्ति पर आधारित कुछ नारे हैं। इंकलाब जिंदाबाद, यह नारा किसने दिया था? सरदार भगत सिंह ने। इंकलाब जिंदाबाद, इसका अर्थ है क्रांति की विजय हो। दूसरा है वंदे मातरम। वंदे मातरम आज भी हम बच्चों अपने राष्ट्रीय गीत, राष्ट्रगान या राष्ट्रीय पर्व में इसका उद्घोष करते हैं। वंदे मातरम हमारी वंदना है हमारी मातृभूमि के लिए। तीसरा नारा अंग्रेजों भारत छोड़ो, करो या मरो। यह वे दो नारे हैं जिनकी बदौलत आज हम स्वतंत्र भारत में खुली हवा में सांस ले रहे हैं। बच्चों, कुछ जोश की भावना आई आपके अंदर? आगे बढ़ते हैं।
बच्चों, देश को गुलामी के बंधन से मुक्त कराने के लिए अनेक स्वतंत्रता सेनानियों ने अपना अमूल्य योगदान दिया, जिनमें से सरदार भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी जी, लाल बहादुर शास्त्री जी जैसे महान देशभक्त और क्रांतिकारियों के बदौलत आज हम आज़ादी की खुली हवा में सांस ले रहे हैं। लेकिन संघर्ष के दौरान कुछ ऐसे अनेक स्वतंत्रता सेनानी भी थे जिनके नाम हमें नहीं पता, जिनसे हम परिचित नहीं हैं, लेकिन उन्होंने अपना सब कुछ न्यौछावर करके इस देश को आज़ाद करने में अपना अभूतपूर्व योगदान दिया और हंस हंस कर फांसी के फंदे पर झूल गए। बच्चों, आज हम राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी द्वारा रचित कलम आज unki jai bol के माध्यम से, कलम आज unki jai bol कविता के माध्यम से अब आपको समझ में आ गया कि हम हिंदी के किस विधा से पर आपको परिचित करा रहे हैं। हिंदी साहित्य की विधा कविता पद्य विधा से आपको परिचित करा रहे हैं। एक बार पुनः आपसे कहते हैं कि बच्चों, आज हम राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी द्वारा रचित कलम आज unki jai bol कविता के माध्यम से उन शहीदों का सम्मान करेंगे और गुणगान करेंगे जिन्होंने अपने त्याग और बलिदान के माध्यम से इस देश को आज़ाद किया और जिनके द्वारा हमारा ये परतंत्र भारत आज स्वतंत्र भारत के रूप में हमें मिला है। लेकिन हमने आपसे कहा था कि हम चरणबद्ध चरण आगे बढ़ेंगे। अब इसके बाद हम क्या करेंगे? आपको हम आदर्श वाचन कराएँगे या आपसे कुछ नया करवाएँगे? जी हाँ, कभी भी किसी पाठ का आदर्श वाचन करने से पूर्व हमें कवि का परिचय कर लेना चाहिए, क्योंकि एक रचनाकार अपनी कलम के माध्यम से अपने भावों को शब्दों के द्वारा शब्दों में पिरोकर आपके सामने प्रस्तुत करता है। तो क्यों ना सर्वप्रथम आदर्श वाचन से पूर्व हम अपने राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी से के जीवन से कुछ परिचय प्राप्त कर लें। तो बच्चों, अब हम आपके सामने हैं राष्ट्रकवि रामधारी सिंह जी दिनकर, जिनके जीवन के बारे में हम आपको बताएँगे। प्रस्तुत कविता राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी द्वारा लिखी गई है। दिनकर जी का जन्म सन 1908 में बिहार के मुंगेर जिले में हुआ था। याद कीजिएगा, बिहार के मुंगेर जिले में। इनकी रचनाएँ रेणुका, हुंकार, रसवंती, कुरुक्षेत्र, परुष परशुराम की प्रतीक्षा आदि उनकी महत्वपूर्ण काव्य रचनाएं हैं। श्री रामधारी सिंह दिनकर जी की कविताओं में देश प्रेम और राष्ट्रीयता की भावना छलकती है। बच्चों, यह आप जब पाठ पढ़ेंगे आपको पूरी तरीके से विश्वास हो जाएगा उनकी कविता क्या कहती है। श्री रामधारी सिंह दिनकर जी को पद्म भूषण ज्ञानपीठ पुरस्कार एवं राष्ट्रीय अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इनकी मृत्यु सन 1974 में हुई थी, परंतु आज भी ये अपनी रचनाओं और कविताओं के माध्यम से हमारे सामने उपस्थित हैं। बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं अपने आदर्श वाचन पर। जैसा कि हमने आपसे कहा था कि किसी भी कविता या कथा का आदर्श वाचन करने से पूर्व उनके रचनाकार, उनके कवि का परिचय जरूर आपको लेना चाहिए। इससे हमें ये पता चलता है कि कवि अपने रचना के माध्यम से हमसे क्या कहना चाहता है। अब आप किताबें खोल सकते हैं। जल्दी से किताबें खोलिए और पाठ संख्या 11 पर आइए। बिल्कुल सही, आपने खोली किताबें, वेरी गुड। बच्चों, आपकी किताब में पाठ संख्या 11 और पाठ का नाम है कलम आज उनकी jai bol. आपने ध्यान से देखा अपने पुस्तक को, किताब को देखा आपने ध्यान से? किताब के नीचे आपको दो लाइन लिखी हुई दिख रही है। यह आपको बताता है कि आखिर कवि ने इस रचना के माध्यम से आपसे क्या कहना चाहते हैं। प्रस्तुत कविता में कवि उन असंख्य शहीदों का गुणगान किया है जिन्होंने अपने त्याग और बलिदान से देश में नई चेतना जगाई है। एक बार फिर से सुन लीजिए, आप देर से आए हैं, आप फिर से सुनिए। प्रस्तुत कविता में कवि ने उन असंख्य शहीदों का गुणगान किया है जिन्होंने अपने त्याग और बलिदान से देश में नई चेतना जगाई है। इस प्रसंग से आपको ये पता चला कि हमारे राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी ने अपनी कविता के माध्यम से हमसे क्या कहना चाहते हैं। अब इसका आदर्श वाचन भी करते हैं, हम भी करेंगे, आप भी हमारे साथ अनुसरण करने की कोशिश कीजिए, प्रयास कीजिए। तो हम शुरू करें, आप भी हमारे साथ बोलिए। कलम आज उनकी jai bol, कलम आज उनकी jai bol, जला अस्थियां बारी बारी, छिटकाई जिसने चिंगारी। जो चढ़ गए पूर्ण वेदी पर, लिए बिना गर्दन का मोल, कलम आज उनकी jai bol.
जो आगरित लघु दीप हमारे, तूफानों में एक किनारे, जल जल कर बुझ गए, किसी दिन मांगा नहीं स्नेह मुँह खोल, कलम आज उनकी jai bol. पी कर जिनकी लाल सिखाएँ, उगल रही लू लपट सिखाएँ, जिनके सिंहनाद से सहमी धरती अभी तक रही डोल, कलम आज उनकी jai bol. बहुत ही अच्छी कविता लिखी है हमारे राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी ने। बहुत ही अच्छा है और आप चित्र में भी आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे पुण्यवेदी, हमने आपसे पहले कहा था कुछ अपरिचित असंख्य ऐसे शहीद हैं जिनके नाम को भी हमने जानते हैं, जिनके चेहरे को भी हमने पहचानते हैं, उन्हीं की तस्वीर यहाँ दर्शा रही है। आप देख रहे हैं। अगर हम इसे गीत के द्वारा कहें तो कैसा रहेगा? चलिए आप भी हमारे साथ एक बार गा लीजिए। कलम आज उनकी jai bol, कलम आज उनकी jai bol, कलम आज उनकी jai bol, कलम आज उनकी jai bol. जला अस्थियाँ बारी बारी छिटकाई जिसने चिंगारी, जला अस्थियाँ बारी बारी छिटकाई जिसने चिंगारी, जो चढ़ गए पुण्य वेदी पे लिए बिना गर्दन का मोल, कलम आज उनकी jai bol, कलम आज उनकी jai bol. जो आगर लघु दीप हमारे तूफानों में एक किनारे, जो आगर लघु दीप हमारे तूफानों में एक किनारे, जल जल कर बुझ गए, जल जल कर बुझ गए, जल जल कर बुझ गए, किसी दिन मांगा नहीं स्नेह मुँह खोल, कलम आज उनकी jai bol, कलम आज उनकी jai bol. पी कर जिनकी लाल सिखाए, उगल रही लू लपट दिशाए, पी कर जिनकी लाल सिखाए, उगल रही लू लपट दिशाए, जिनके सिंहनाद से सहमी धरती अभी रही है डोल, जिनके सिंहनाद से सहमी ढल धरती रही अभी तक डोल, कलम आज उनकी jai bol, कलम आज उनकी jai bol. बच्चों, कैसी लगी यह कविता आपको? अच्छी लगी? अब हम आपको इस कविता के भावार्थ से परिचय कराएँगे। तो फिर अब आपको हमारे साथ एक कदम और आगे बढ़ना होगा। हमारे अगले चरण में आता है कठिन शब्द।
क्यों हमने ये कठिन शब्द आपके सामने रखा है? अभी तो हमने आपसे कहा था कि हम आपको भावार्थ बताएँगे। कविता का आदर्श वाचन करने के बाद हमने गीत द्वारा आपको समझाया। उसके बाद हमने आपको बताया कि हम आपको भावार्थ बताएँगे। लेकिन हम आपके सामने क्या लेकर आए हैं? काठिन्य निवारण। ऐसा क्यों किया हमने? इसकी भी एक विचार है। बच्चों, किसी भी कहानी या सार या कविता को समझने के लिए तो उसके अंदर कुछ कठिन शब्द आते हैं। उन कठिन शब्दों के अर्थों को अगर हम पहले से समझ लेंगे तो हम कविता के सार को समझ सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम कठिन निवारण में कठिन शब्द और उनके शब्दों के अर्थ से परिचय प्राप्त कर लेते हैं। jai bol विजय का गान करना, जला अस्थियां हड्डियां जलाकर, छिटकाई फैलाना, चिंगारी नई चेतना रूपी आग। चिंगारी आप जानते हैं ना, जो आग जब जलती है छोटी छोटी सी लाल लाल सी होती तो आग ही होती है। पुण्य वेदी पवित्र आहुति, पुण्य माने पवित्र, वेदी माने आहुति। मोल मूल्य, अगणित असंख्य जिसको गिना ना जा सके। लघुदीप छोटे दीप। जब अभी हम आपको पंक्तियां सुनाएंगे, पंक्तियां पढ़ेंगे और उसका भावार्थ बताएंगे, तब आप समझ जाएंगे कि यह कविता हमसे क्या कहना चाहती है या कवि अपने रचना के माध्यम से हमसे क्या कहना चाहते हैं। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। पहली पंक्ति है, कलम आज उनकी jai bol, जला अस्थियां बारी बारी, छिटकाई जिसने चिंगारी। जो चढ़ गए पुण्य वेदी पर, लिए बिना गर्दन का मोल, कलम आज unki jai bol। अब आप अपनी कॉपी और पेन निकाल लीजिए, क्योंकि इसके भावार्थ को आपको लिखना है। सभी ने निकाल लिया? बहुत अच्छे। अब आप लिखना शुरू कीजिए। हम आपको बताते हैं इसे किस प्रकार से हमें भावार्थ लिखना चाहिए। भावार्थ भी लिखने का एक तरीका होता है। सबसे पहले संदर्भ, फिर प्रसंग और फिर उसके बाद भावार्थ। संदर्भ, किस कविता ने, किस रचनाकार ने कविता को लिखा है, किस पाठ से लिया गया है, ये हमारे संदर्भ में आता है। प्रसंग, कवि हमसे क्या कहना चाहता है, यह प्रसंग आता है। उसके बाद हम उसे अपने भावों में, अपने शब्दों के अनुसार उसका भावार्थ लिखते हैं। तो चलिए बच्चों, अब आप लिखना शुरू कीजिए। संदर्भ है, प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक मंजरी भाग सात के कलम आज unki jai bol नामक पाठ से ली गई है। इसके रचयिता राष्ट्रकवि श्री रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। ये हमारा संदर्भ है। ये कविता और पाठ का परिचय। अब आता है प्रसंग। प्रस्तुत कविता में कवि ने उन शहीदों का गुणगान किया है जिन्होंने अपने त्याग और बलिदान के से देश में नई चेतना जगाई है। आखिर कवि हमें अपनी रचना के माध्यम से क्या कहना चाहता है, ये हम प्रसंग के माध्यम से बताएँगे। अब आता है भावार्थ। लिखना शुरू कीजिए। कवि कहते हैं कि हे कलम, आज तुम उन वीर शहीदों के विजय का गान करो जिन्होंने अपनी अस्थियां जलाकर अर्थात अपना सब कुछ बलिदान करके लोगों में क्रांति की भावना को जागृत किया और नई चेतना फैलाई तथा जिन्होंने बिना किसी मूल्य के अपने कर्तव्य के लिए स्वयं को देश के लिए न्यौछावर कर दिया। हे कलम, आज तुम उन्हीं असंख्य शहीदों का गुणगान करो, उनकी प्रशंसा के गीत गाओ। आप लोगों ने लिख लिया, बहुत अच्छे। अब अगली पंक्ति की तरफ हम बढ़ते हैं। दूसरी पंक्ति है हमारी, जो आगणित लघु दीप हमारे तूफानों में एक किनारे, जल जल कर बुझ गए किसी दिन मांगा नहीं इसने मुंह खोल, कलम आज उनकी jai bol. ये हमारी दूसरी पंक्ति है। अब इसका भी भावार्थ आपके सामने लाएंगे, लेकिन कुछ नए ढंग से। चलते हैं बच्चों हम इसके भावार्थ की तरफ। अब आपके सामने, आपने देखा आपके सामने क्या आया है, ना यहाँ प्रसंग है ना यहाँ संदर्भ है, सीधे एक शब्द लिखा है सा प्रसंग भावार्थ। ये भी एक तरीका है अपने भावार्थ को लिखने का। जब हम अपने परीक्षा में बैठते हैं तो वहाँ पे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, सा प्रसंग भावार्थ, मतलब भावार्थ में ही हमने प्रसंग को मिलान कर दिया, उनको साथ में ले लिया है। चलिए अब आप इसको लिखिए कि हमने प्रसंग कैसे मिलाकर, प्रसंग को कैसे मिलाकर भावार्थ की रचना की है। राष्ट्रकवि श्री दिनकर जी निस्वार्थ भाव से देश पर न्यौछावर होने वाले असंख्य वीरों का गुणगान करते हुए कहते हैं कि हे कलम। अब आप ध्यान दीजिए, प्रसंग मैंने कहाँ तक लिया है। राष्ट्रकवि श्री दिनकर जी निस्वार्थ भाव से देश पर न्यौछावर होने वाले असंख्य वीरों का गुणगान करते हुए, ये हमारा प्रसंग है। अब भावार्थ शुरू होता है। कहते हैं कि हे कलम, आज उन वीर शहीदों के लिए विजय गान करो। आज तुम उन वीर शहीदों के लिए विजय गान करो जो असंख्य लघु दीप रूपी अर्थात अनगिनत छोटे दीप हैं। जो असंख्य लघु दीप, हमें उनके उम्र का पता नहीं है, वो कितने साल के थे, कितने वर्ष तक उन्होंने देश के लिए सेवा की। जो क्रांति रूपी तूफानों में एक किनारे पर जल जल कर जो बुझ गए और किसी से स्नेह और सम्मान की मांग तक नहीं की। जब हमने अपरिचित और बिना नाम से हम जानते, मतलब उन्होंने अपने सम्मान के लिए कभी भी किसी के सामने मुंह नहीं खोला। बच्चों, यहाँ पे कवि ने स्नेह के दो अर्थ बताए हैं। यहाँ पर स्नेह के दो अर्थ बताए हैं। पहला अर्थ है दीप के अर्थ में तेल और शहीदों के अर्थ में प्रेम। आखिर स्नेह के दो अर्थ यहाँ पे क्यों हैं, इसकी भी व्याख्या हम आपको बताते हैं। दीप जलते हुए समाप्त हो जाता है पर किसी से तेल की याचना नहीं करता। आपके घर में भी दिया जलता होगा, वो बार बार पुकारता नहीं है कि मुझे तेल दो तो मैं रात भर जलता रहूं। वो जितना तेल है उसी में ही वो जलकर आपको रोशनी देता है। उसी प्रकार, ठीक उसी प्रकार देश की आन पर ना जाने कितने वीर शहीद हो गए, पर उन्होंने किसी से स्नेह और सम्मान की मांग नहीं की। ये आप भी जानते हैं हमारे देश पर आज भी कितने शहीद हो गए हैं, लेकिन हम लोग उनके नाम से परिचित नहीं हैं। जब हमारा भारत गुलाम था तब भी हम बहुत से ऐसे असंख्य वीर हैं, असंख्य शहीद हैं जिनके नाम नहीं जानते, और आज भी वर्तमान में भी हम बहुत से ऐसे शहीदों के नाम नहीं जानते जो हमारी रक्षा के लिए सीमा पर तैनात है। तो हे कलम, आज तुम उन्हीं अनगिनत असंख्य शहीदों का गुणगान करो। इसी के साथ हम आपसे भी यही कहते हैं कि ये हमारे कवि ने उस टाइम कर के उस समय का इन्होंने वर्णन किया है जब भारत को स्वतंत्र कराना था। आज भी हमारे देश में आधुनिक काल में आज भी हम लोग के कुछ ऐसे जवान हैं जो सीमा पर तैनात हैं, जिनके नाम भी हम नहीं जानते, जिनसे कोई परिचय भी नहीं है। तो क्यों ना उनके लिए भी आज आप ऐसा ही गुणगान कीजिए। बच्चों, अभी आपको हम सिर्फ दो ही पंक्तियों के भावार्थ बता रहे हैं। आगे की पंक्तियों के भावार्थ के लिए हम अगले अंक पे आपको मिलेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, आपके लिए हम कुछ नया लेकर आए हैं, वो है आकलन। आकलन क्यों? आपको दो पंक्तियां हमने बताई है, दो पंक्तियों के भावार्थ भी बताए हैं, और हमें पता है कुछ बच्चे यहाँ से उठ के बाहर चले गए थे, उनके लिए भी ये भी एक मौका है कि वो दोबारा पाठ से जुड़ जाएं। कुछ प्रश्न आपके सामने हैं और उत्तर भी साथ में है। तो बच्चों, उन प्रश्न उत्तर को ध्यान से सुनिए और समझिए और पाठ से सम्मिलित होइए। पहला प्रश्न है, किसने अपना सब कुछ बलिदान कर दिया था? बिल्कुल सही, शहीदों ने। बिना लिए गर्दन का मोल पंक्ति का इस कविता में क्या आश्रय है? आश्रय मतलब उसका क्या मतलब है?
अपने जीवन की परवाह न करते हुए उन्होंने देश के लिए अपने प्राणों को निछावर कर दिया है। यह है बिना लिए गर्दन का मोल। गर्दन का मोल, अगर आपकी गर्दन ही नहीं रहेगी तो आपका जीवन समाप्त हो जाएगा। तो यही यहाँ पे क्या, उन्होंने अपने प्राणों की बिल्कुल भी परवाह नहीं किया और अपना सब कुछ देश के लिए निछावर कर दिया। कवि ने स्नेह शब्द का क्या अर्थ बताया है? आपको मैंने बताया था ना अभी स्नेह शब्द का क्या अर्थ बताया है? बिल्कुल सही। कवि ने स्नेह शब्द को दो अर्थों में बताया है। पहला, दीपक के अर्थ में तेल, क्योंकि दीपक को भी अपने तेल से प्रेम होता है। जब तक तेल रहेगा तब तक दीपक जलता रहेगा। और दूसरा, शहीदों के लिए प्रेम। जब तक हम शहीदों से प्रेम करेंगे, सम्मान करेंगे, वो आज तक हमारे जीवन में जीवित रहेंगे, हमारे स्मरण में जीवित रहेंगे। यही है स्नेह का दो अर्थ। अब आगे बढ़ते हैं। चरणबद्ध चरण। अब आपके चरण में क्या आया है? भाषा की बात। भाषा की बात में दो शब्द लेकर आए हैं, विशेषण और विशेष्य। इसकी परिभाषा से आप परिचय प्राप्त कीजिए। विशेषण आपको पता है, लेकिन एक बार पुनः इसकी परिभाषा से आप परिचय प्राप्त कर लीजिए। विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण शब्द कहते हैं, जैसे सुंदर, योग, लंबा, नीली, साहसी आदि। याद आ गया? हम्म। अब नया शब्द है विशेष शब्द। विशेष शब्द क्या है? विशेषण शब्द जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं। ध्यान दीजिएगा, विशेषण शब्द जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं। पहला क्या कहा था हमने कि संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले को विशेषण कहते हैं। विशेष में क्या है कि वह विशेषण जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेष कहते हैं। विशेष का एक और शब्द है संज्ञा। जैसे जमीन, पेड़, फल, लोग, जामुन आदि विशेष है। जमीन उपजाऊ, जहाँ जमीन आएगी उपजाऊ है, खुरखरी खुरदरी है, तो उपजाऊ उसकी विशेषता है। जमीन क्या है हमारी? विशेष है। एक विशेष है मतलब कि एक पर्टिकुलर, मतलब कि हमारा एक संज्ञा है विशेष। समझ में आ गया? पेड़, अगर हम कहेंगे पेड़ तो तुरंत आपके दिमाग में हरा पेड़, बड़ा या छोटा, ये उसकी विशेषता है। फल, फल मीठा या खट्टा, ये स्वाद की विशेषता है।
लोग लोग बहुत ज़्यादा, बहुत कम, ये विशेषता है। जामुन मीठा या थोड़ा सा कड़वा सा, खट्टा सा, अलग ही स्वाद उसका होता है, वो जामुन का, जामुन की विशेषता है। और रंग में कहेंगे तो जामुनी रंग है। ये हमारे हैं विशेष। विशेष किसी एक शब्द को लेकर या किसी एक वस्तु पे, जैसे मान लीजिए ये है कपड़ा। कपड़ा की विशेषता क्या है? ये मुलायम है, तो कपड़ा हमारा विशेष हो गया, मुलायम इसकी विशेषता। इसी से संबंधित आपके लिए कार्य भी है। ये है आपका अभ्यास कार्य। ये अभ्यास कार्य आपकी किताब में दिया गया है, आप इसे उसमें मिलान कर लीजिएगा। नीचे दिए गए विशेषण और विशेष संज्ञा, जैसा कि हमने आपसे कहा था, संज्ञा का मिलान कीजिए। विशेषण सहमी, लाल, पुण्य, लघु। विशेष शब्द वेदी, दीप, धरती, सिखाएँ। ठीक है, अब हमने आपके सामने इसमें मिलान कर दिया है, आप भी इसी तरीके से मिलान कर लीजिए। सहमी को आप मिलाइए धरती से, सहमी धरती। लाल सिखाएँ, लाल सिखाएँ। पुण्य वेदी, पुण्य जो हमारा है वो वेदी से मिलान करेगा। लघु दीप, लघु माने छोटा, दीप माने दिया। आपके समझ में आ गया बच्चों? बहुत अच्छे, जल्दी से मिलान कीजिए, देर बिल्कुल मत कीजिए क्योंकि मैं आगे बढ़ने वाली हूँ। अब आपके लिए कुछ करने की बारी, कहा जाए असाइनमेंट या प्रोजेक्ट। बच्चों, अभी तक हमने जो पाठ पढ़ा है उसमें आपने क्या जाना है, उसी से संबंधित कुछ हम चर्चा करेंगे आपसे कि बच्चों क्यों ना हम अपने विचार को, अपनी कल्पनाओं को और विस्तारित करें और फैला दें। प्रस्तुत पाठ में हमारे कवि ने अपनी कलम से कहा कि देशभक्तों के लिए जय घोष करो। आखिर वो कवि थे, उन्होंने अपनी रचना के माध्यम से कहा, क्योंकि हमारे देश के सभी रचनाकार अपनी रचनाओं के माध्यम से देश के शहीदों और वीरों के लिए अभिवादन करते हैं, उनका जय घोष करते हैं। है कि नहीं? आपने इससे पहले भी पढ़ा होगा। लेकिन उनका जय घोष केवल देशवासी और रचनाकार ही नहीं करते हैं। आप ये पता था आपको? बिल्कुल। आपने बल्कि पूरी प्रकृति उनके लिए मंगल गीत गाती है। अब तो कुछ याद आया आपको? नहीं याद आया? याद कीजिए, आपने अपनी पिछली कक्षाओं में या पाठ में आपने प्रकृति से संबंधित कुछ वीर गाथा पढ़े होंगे, कविताएं या कुछ संकलन आपने किए होंगे। याद आ गया? नहीं याद आया? अभी आपको याद आ जाएगा कुछ घंटे बाद।
आपने पिछले पाठ या कक्षाओं में वीर गाथा पर आधारित कई कविताएँ और रचनाएँ पढ़ी होंगी। क्यों ना आज पुनः उन्हें याद किया जाए। जैसा कि हमने आपसे कहा था कि अभी याद आ जाएगा आपको। तो कुछ नया करने के लिए हम आपको एक कार्य देते हैं। जिस प्रकार एक लेखक अपनी रचना के माध्यम से देशवासियों के लिए जय घोष गाते हैं, तो क्यों ना आप ये सोचिए कि अगर हमारे प्रकृति में बादल और पुष्प इसी तरह क्या जयगान कर पाएंगे, क्या इसी तरह जय घोष कर पाएंगे? अगर कर पाएंगे तो किस तरह से? यही आपको ढूंढना है, इसी का आपको लक्ष्य दे रहे हैं हम आपको। इसी पर आपको एक प्यारी सी सुंदर सी कविता बनानी है। ये आप कर लेंगे ना, यही आपका असाइनमेंट है। तभी हमने कहा है कुछ करने की बारी। तो इसी देश प्रेम को, इसी ओत प्रोत को अपने शरीर में संचार करते रहिए और आगे बढ़ते हैं। आगे आता है आपके लिए गृह कार्य। जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि हम आपको बताएंगे कि प्रकृति हमारा मंगल गीत किस तरह से गाती है देशवासियों के लिए, देशभक्तों के लिए। उसका एक उदाहरण आपके सामने है, आपकी किताब में है। निम्नलिखित कविता को ध्यानपूर्वक पढ़िए। यह आपका गृह कार्य भी है, यह आपका उदाहरण भी है। जैसे लिखा है, चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊं, चाह नहीं प्रेमी के, चाह नहीं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं, चाह नहीं सम्राटों के सौ पर हे हरि डाला जाऊं, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं भाग पर इठलाऊं। मुझे तोड़ लेना वनमाली उस पथ पर तुम देना फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ पर जाए वीर अनेक। यहाँ पे आपने देखा ना, प्रकृति का एक अंश पुष्प। ये पुष्प की अभिलाषा है, ये पुष्प की चाह है, लेकिन ये आपको शीर्षक नहीं लिखना है। आपके लिए दो प्रश्न अलग से हैं। इस कविता पर दो प्रश्न बनाइए, ठीक है। आप पहले इस कविता को ध्यानपूर्वक पढ़िए, समझिए, इसके भाव को आप जानिए, फिर इस पर दो प्रश्न बनाइए। दूसरा महत्वपूर्ण कार्य है कविता का उचित शीर्षक लिखिए। हमने तो आपको बता दिया पुष्प की अभिलाषा, लेकिन अब ये आपको बताना है इस पर दूसरा शीर्षक प्रकरण क्या बन सकता है। तो बच्चों, ये है आपका गृह कार्य, याद हो गया। पहला आपके है असाइनमेंट कि आपको ये पता करना है क्या बादल और पुष्प भी इसी तरह मंगल गीत देशभक्तों के लिए बना सकते हैं, गा सकते हैं। और दूसरा या गृह कार्य।
कुछ जैसा कि बच्चों, आपको पता है ना कि अभी तक हमने आपको सिर्फ़ दो पंक्तियों के भावार्थ बताए हैं। अब अगली पंक्ति के भावार्थ लेकर हम आपसे पुनः मिलेंगे अपने अगले अंक के साथ, अगले प्रस्तुतिकरण के साथ। तो तब तक के लिए बच्चों, आज हम आपसे विदा लेते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार। आप खुश रहें, स्वस्थ रहें।